Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं CUET PG का जो एग्ज़ाम होगा उसके बाद कट ऑफ कैसे क्रिएट किए जाएंगे CUET के द्वारा या यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा। तो जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो 2024 के लिए आप लोग अप्लाई कर रहे हैं, इस वीडियो को पूरा देखिए। सो, uh, ये हम लोगों ने सोचा कि एक बार सभी स्टूडेंट्स के साथ डिस्कस कर लिया जाए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का ये कॉल आ रहा था, क्वेरी आ रहा था कि सर यूनिवर्सिटीज़ का पता नहीं चल रहा है, कौन सी यूनिवर्सिटीज़ को कैसे सेलेक्ट करना चाहिए, कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में हम अप्लाई कर सकते हैं, कट ऑफ प्रोसेस कैसा रहेगा। सो, जैसा कि आप यहाँ पे जान सकते हैं, यहाँ पे आपको वेरियस CUET के जितने जो यूनिवर्सिटीज़ हैं सबके लिस्ट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आपको जो पहला काम करना है, जो भी यूनिवर्सिटीज़ आपको अप्लाई करना है, तो सबसे पहला काम करना है कि आपको कोर्स आइडेंटिफाई करना है कि आपको कौन से कोर्स में एडमिशन लेना है। जब भी आप यहाँ पे कोर्स का देख लेते हैं कि कौन-कौन से कोर्स में आपको अप्लाई करना है, इसके बाद आपको लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़ बना लेनी चाहिए कि कौन-कौन से आपके टारगेट यूनिवर्सिटीज़ हैं। अब जैसे देखिए यहाँ पे फॉर एग्जांपल JNU हो जाता है, दिल्ली यूनिवर्सिटी हो जाता है, hcu हो जाता है, BHU है। तो फॉर एग्जांपल अगर हम लोग ये चार यूनिवर्सिटीज़ लेकर चल रहे हैं, तो एक तो पहला चीज़ मैं क्लियर कर दूं कि जब भी आप वहाँ पे लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज या कोर्स सिलेक्शन कर रहे हैं तो अभी कोई भी प्रायोरिटी नहीं है, आपको बस सेलेक्ट कर लेना है जिस भी कोर्स में आप अप्लाई करना चाह रहे हैं। फॉर एग्जांपल आप हिस्ट्री में अप्लाई करना चाह रहे हैं, सो हिस्ट्री में आप जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं जो लिस्टेड आउट है, जो एमए हिस्ट्री का कोर्स प्रोवाइड कर रही है, आप वो सारे यूनिवर्सिटीज में अप्लाई कर सकते हैं। कोर्स सिलेक्शन का आप जब कोर्स का नंबर ऑफ कोर्सेस आप इंक्रीज करते हैं तो वहां पे आपको एक्स्ट्रा फी देना पड़ता है। फॉर एग्जांपल जैसे हिस्ट्री एक कोर्स हो गया, तो इस तरीके से आप फोर डिफरेंट कोर्सेज का मैक्सिमम आप एग्जाम दे सकते हैं और मिनिमम किसी एक यूनिवर्सिटी या एक कोर्सेज का भी एग्जाम दे सकते हैं और एक कोर्स के अंदर आप मल्टीपल टेन ट्वेंटी जितनी यूनिवर्सिटीज है सबको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो लोगों का जो ये क्वेश्चन था कि सर अगर मैंने हिस्ट्री सेलेक्ट कर लिया या एमएससी फिजिक्स सेलेक्ट कर लिया तो क्या चार ही यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर सकते हैं? नहीं, जितने यूनिवर्सिटी जो CUET के थ्रू एडमिशन प्रोवाइड कर रही है आप सभी यूनिवर्सिटीज को सेलेक्ट कर सकते हैं। अब क्या होता है कि CUET का जो काम है, अगर आप देखिएगा CUET का काम है ये आपको एक स्कोर प्रोवाइड कर देगी और फिर जब वो स्कोर आ जाएगा तो वो स्कोर लेके आपको इंडिविजुअली हर एक यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना है। जब ये प्रोसेस होगा, जब आपका एग्जाम खत्म हो जाएगा, आपका CUET score card, final score card आ गया, तब आपको ये सारा काम इंडिविजुअली हर एक यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना है। और फिर जब आप यहाँ पे अप्लाई कीजिएगा तो वो यूनिवर्सिटीज विद इन यूनिवर्सिटीज कोई प्रेफरेंस नहीं है कि आपको जेएनयू ऊपर रखना है या बीएचयू ऊपर रखना है, एज सच कोई प्रेफरेंस वाली बात नहीं है यहाँ पे।
तो ये इस चीज़ को आपको ध्यान देना है कि आप जितने भी आपका जितना भी यूनिवर्सिटीज़ है, सारे central universities, state universities, private universities, जहाँ-जहाँ आप अप्लाई करना चाहते हैं सभी में आप जो है एक बार अप्लाई कर दीजिए। वो सारे यूनिवर्सिटीज़ को सेलेक्ट कर लेना है अभी, आ, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ को ऐड करने में आपको कोई एक्स्ट्रा फी नहीं देना है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस हो जाता है आपका, फॉर एग्जांपल कि जब भी हम देखते हैं, फॉर एग्जांपल अगर फिर सारे यूनिवर्सिटीज़ को एक बार लिख लेते हैं, फॉर एग्जांपल HCU हो जाता है, JNU हो जाता है, आ, आपका BHU हो गया, तो इन सारे यूनिवर्सिटीज़ में जब आप अप्लाई कीजिएगा तो यहाँ पे फिर आपको प्रेफरेंस डालनी होती है कि आपको पहला प्रेफरेंस क्या है। वो उस केस में होता है जब आपने एक से ज़्यादा सब्जेक्ट में अप्लाई किया है। अब अगर हम मान लीजिए JNU की बात करते हैं, तो जब भी आप एज ए कैंडिडेट, कोई भी कैंडिडेट अप्लाई करता है तो वो मोर देन वन यूनिवर्सिटी या हर एक यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई कर सकते हैं और हर एक यूनिवर्सिटी का आपका इंडिविजुअल जो है मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, मेरिट लिस्ट। सो यहाँ पे कोई आ, ये नहीं है कि एक सेंट्रल मेरिट लिस्ट नहीं निकलती है जहाँ पे आपको आ, जितने भी यूनिवर्सिटीज़ में आपने पहले सीयूईटी के फॉर्म में सेलेक्ट किया था उन सब का मिला के एक मेरिट लिस्ट नहीं आती है। हर एक यूनिवर्सिटी का अपना सीट के अनुसार से और कोर्स के हिसाब से अपना अपना मेरिट लिस्ट यहाँ पे निकाला जाएगा। अब एक कैंडिडेट अगर मान लीजिए H C U, J N U, B H U, Delhi university, Pondicherry university, central university of Rajasthan, ये सारे यूनिवर्सिटी में अगर किसी कैंडिडेट ने अप्लाई कर दिया है तो हर एक यूनिवर्सिटी जो है अपना लिस्ट निकालेगी। तो ये डिपेंड करता है कि कैंडिडेट का स्कोर कितना है। अब जैसा कि आपको पता है कि अब इस बार सिर्फ 300 मार्क्स का पेपर होने वाला है, तो ये 300 मार्क्स पे ही हर एक यूनिवर्सिटी का अपना अपना जो है लिस्ट निकलेगी। और यहाँ पे आपके पास ऑप्शन होता है कि अगर मान लीजिए आपका H C U, J N U, B H U, Delhi university, सभी यूनिवर्सिटीज में नाम आ जाता है तो आप कौन सी यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा, यहाँ पे जब भी आप फॉर्म फिल करते हैं, इसलिए मैंने बोला था कि अभी सारे यूनिवर्सिटीज को सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि आपका स्कोर के अनुसार से आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपका जो स्कोर है उस स्कोर के अनुसार से आपको कौन सी यूनिवर्सिटी मिल सकती है। और एग्जाम ट्रेजरी की तरफ से ये कोशिश की जाएगी कि वो सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ का लास्ट 2023 का एक कट ऑफ आपके साथ शेयर किया जाएगा, सब्जेक्ट वाइज और कैटेगरी वाइज, तो वहाँ से भी आप जो है पूरा कंपेयर करके देख सकते हैं कि कितने स्कोर पे आपको कौन सी यूनिवर्सिटी मिल सकती है।
जब यहाँ पे आप अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि आपको यहाँ पे प्रेफरेंस देना है। अब जैसे कुछ-कुछ यूनिवर्सिटीज अगर हम बात करते हैं hcu का या पौंडीचेरी का, वहाँ पे अगर आप more than one university one more than one courses में अप्लाई करते हैं तो सारे कोर्सेज में भी इंडिविजुअली उनके जो है मेरिट लिस्ट निकाल दी जाती है। तो मतलब कि एक ही कैंडिडेट का अलग-अलग कोर्सेज में भी नाम आ सकता है। तो वहाँ पे फिर कैंडिडेट के पास ऑप्शन होता है कि आप कौन सा कोर्स में एडमिशन लें। दूसरा, अगर यहाँ पे आपने मान लीजिए पहले दिल्ली यूनिवर्सिटी का पोर्टल ओपन हो जाता है, एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, तो ये ऐसा नहीं है कि सारी यूनिवर्सिटीज़ का एक बार में पोर्टल स्टार्ट होगा। हर एक यूनिवर्सिटी का अपना टाइमलाइन होता है, उसके अनुसार से वो स्टार्ट करेंगे। तो आपको जो है जिस भी यूनिवर्सिटीज़ में आपने अप्लाई किया है, अगर दिल्ली यूनिवर्सिटी का पहला आ गया, आपके टॉप रैंक्स हैं, तो आप जो है एक्सपेक्ट करिएगा कि हाँ जेएनयू में मिल सकता है। लेकिन जिसमें एडमिशन पहले मिल रहा है उसमें ले लीजिए, बाद में वो सारी चीज़ें कैंसिल हो जाती है। कैंसिलेशन का क्या प्रोसेस होगा, किस तरीके से होगा, वो हम लोग आपको बाद में पूरा डिटेल में बताएंगे। लेकिन अगर हम अब बात करते हैं मेरिट लिस्ट को लेकर, तो मेरिट लिस्ट में जो है अगर मान लीजिए थर्टी सीट्स है किसी कोर्स में और थर्टी सीट्स में मान लीजिए अगर फिफ्टीन आपके जनरल हो जाते हैं, तो मेरिट लिस्ट जो हर एक यूनिवर्सिटी की निकलती है वो टॉप जो है फिफ्टीन कैंडिडेट्स का ये लोग लिस्ट में नाम निकाल देंगे। जो टॉप फिफ्टीन कैंडिडेट है उसको फिर जो है एडमिशन के लिए इनविटेशन दी जाती है, अब, अब उनको बोला जाता है कि आप आके अप्लाई कर दीजिए। तो एक जो बोला जाता है हर एक स्टूडेंट के मन में होता था कि सर मिनिमम मुझे कितना स्कोर करना है। देखिए, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए मिनिमम पे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि एक बार हम 2022, 2023 के मार्क्स को भी कंपेयर करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कितना जो है मार्क्स वेरी करता है। प्लस इस बार जो है कंपटीशन थोड़ा सा इंक्रीज हो गया क्योंकि अब सिर्फ और सिर्फ सबका डोमेन पे ही जो है इवैल्यूएशन होगा। लास्ट ईयर 2023 में क्या हुआ था, क्योंकि आपका जनरल सेक्शन था, कुछ स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने जनरल सेक्शन में ज़्यादा अच्छा स्कोर किया, तब भी उनको दिल्ली यूनिवर्सिटी के टॉप जो सेंटर्स हैं वो मिल गए थे। लेकिन अब क्योंकि सिर्फ Political Science पे, तो यानी कि आपके पास सिर्फ एक ऑप्शन है, करो या मरो टाइप। अगर आपने अच्छा परफॉर्म किया तब भी आपको JNU, DU, SU, BHU ये सारे टॉप यूनिवर्सिटीज मिलेंगे। बाकी एक बार जब सब्जेक्ट वाइज हम लोग सारा कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे तो आपके जो भी सब्जेक्ट हैं आप वो जो है देख सकते हैं। इसके साथ साथ आप एक कमेंट में कमेंट कर दीजिए कि आपको कौन से सब्जेक्ट का एनालिसिस चाहिए in terms of syllabus, structure of questions, तो वो सारा चीज़ भी हम लोग आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा एग्जाम ट्रेजरी की तरफ से सभी सब्जेक्ट्स के previous papers, question bank, test series, mock papers, ये सारा चीज़ प्रोवाइड किया जा रहा है। सो, जितने भी कैंडिडेट हैं आप लोग जो है आ, इस आप लोग जो है eight four four eight eight seven eight eight four nine पे कॉल या मैसेज करके सारा डिटेल्स आप लोग ले सकते हैं। या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म है, गूगल फॉर्म है, आप उस गूगल फॉर्म को भी फिल कर दीजिए और किस तरीके से ये सारा कुछ आपको प्रोवाइड किया जाएगा इन सब के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन दी जाएगी। और अगर आप न्यू हैं चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल भी दबा लें, सो दैट जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आते हैं वो सारा आपको मिलता रहे। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। So thank you and we wish you all the best.